मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये बतन सांती का उन्नती का फ्यार का जमन इसके बास देली सार है मेरा तन मेरा मन आए बतन आए बतन आए बतन जानी मन जानी मन जानी मन मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये बतन सांती का उन्नती का प्यार का जमन इसके बास देली सार है मेरा तन मेरा मन आए भ Casey दैप ऐ बतन जानी मन जानी मन जानी मन दोस्तों नट अपनी आपनी मात्र भूमी अर्थाओं अपने भारत मता कू सथ सथ नमन करता हूं और बहता हूं अपने वीडियो के ओर तो आज का जो मेरा वीडियो है वो है और फोर्ट करेंट इंग्लिश ट्रांस्लेशन से और यह एक्सरसाइज फोर है इससे पहले थ्री तक जो एक्सरसाइज है जिसे हम सॉल्व कर चुके हैं जिसका लिंक आपको जैंके बनीश nellis बीडियो के अंदर मिल जा यह तो दोस्तो आई इसमें कहा जा रहा है ट्रांसलेट इंटू इंग्लीष अर्थात इंग्लिष में अनुबाद करें यहां पर कुछ हिंधी रियाहु об Champa dos否 गा तुम तैयार व,क्या हम लोग गलत है क्या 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 में में एजे पहले डाल देना ह। अरफाल में एज्ट॥ जो जिसके साथ हैं जैसे एम आई के साथ आता है इज ही सी हमेसाथ प्रसन नमर आता है और य ours एसके बाद देना है और इसके बाद डालना है subject subject जैसे i, v, u, c और इसके बाद डालना है object तो इस तरह से ये बिठाना है और इसे ये सारा solve हो जाएगा पहला है मैं पागल क्या लिखा हुआ है क्या मैं पागल हूँ तो क्या मैं पागल हूँ अगर ये sentence इस रूप से रहे मैं पागल हूँ तो होगा I am mad तो इसमें कहा जा रहे क्या मैं पागल हूँ तो यही M पहले आ जाएगा ये जो M देख रहे हैं ये पहले आ जाएगा जाएगा मैं अग्या तुम तयार हो आर यू रेडी तो दोस्तों यहां से एम लिए हैं सब्जेक्ट हो गया है और मैंट जो गया उब्जेक्ट हो गया इस तरह से आर यू के साथ लगता है तो आर यहां से लिए सब्जेक्ट हो गया यू और ऑब्जेक्ट हो गया डिडि क्या हम लोग गलत है आर वी रॉंग क्या हुआ विनम्र है इस ही हमबल क्या वे लोग ठके हैं आर दे टायर्ड क्या रीता निर्दोस है इस रीता इन्नोसेंट क्या आपका भाई तेज है इस यूर ब्रदर इंटेलिजेंट क्या रामु दूस्थ नहीं है देखिए दोस्ट यहां पर नॉट का यूज होगा चुकि नहीं है तो नॉट हमेंच लगाना है सब्जेक्ट वाद नॉट लगा देना है क्या रामु दूस्थ नहीं है इज रामु यह सब्जेक्ट हो गया इसके वाद नॉट लगाई क्या मैं भाग्य साली नहीं हूं मैं सोरी एम होगा पहले एम जीजिए एम आई नॉट लग्की लग्की छोटा एल देजी अच्छा रहेगा चुपी टांसलेशन में जो होता है ना पहला लेटर केटर होता है बागी बीच में सारफ छोटा होता है स्मोल लेटर होता है और कहीं कहीं पर क्याप्टेलर यूज़ करते हैं जैसे नाम हो गया ऐसा खास नाम जो एक हो बुनिया में एक हो ऐसे नाम की जगड़ क्या वह बैमान नहीं है क्या बच्चा नटखट नहीं है क्या बच्चे नटखट नहीं है है आर दो चिल्डरें नोट नोट नोटी तो दोस्तों जो हम नोट किये थे ट्रंसलिशन उसका सारा अनवाद कर चुके हैं कुछ और है जिसे हम नोट करते हैं तो दोस्तों आगे जो बचा था सेंटेंस उसे हम नोट कर चुके हैं कि इसमें दो और रह गया है जिसे हम बाद में नोट करेंगे कि इस में कहा जा रहा है क्या आपकी पत्मी सरमिली नहीं है कैसे बनाएंगे panorama यूर वाइब नॉट साई सरमिली को इंगलेश में साई बोलते हैं वास्फूल भी बोलते हैं अब कोई मिलिख सकते हैं क्या तुम बेमान नहीं हो आर यू नॉट डिस औरेस्ट क्या हमारे देश्क ने ता महान नहीं है आर क्या था यूट्र आर यूट रड़ अर देश्क रड़ गड़ार क्या मैं नोखर नहीं हूं M I not countable नहीं नोखर और singular ए दीजिए A servant क्या मैं छात्र नहीं हूं M I not a student क्या हम लोग सिच्छक हैं Are we teachers क्या हम लोग अभियनता नहीं है Are we not engineers क्या तुम डाक्या हो Are you a postman क्या तुम एक किरानी नहीं हूं Are you not a clerk क्या आप लोग डॉक्टर हैं Are you doctors क्या वह गाई का है Is she a singer क्या लर्की नर्तकी नहीं है Is the girl Not a dancer क्या लर्किया नर्तकिया नहीं है Are the girls Not a dancer How are you Danseors तो दोस्तो यह जो नोट किये थे उसको हम Wealth कर चुके हैं आगे 2 टांसलेशन और हैं यह से हम नूट करते हैं तो दोस्तो दोस्तो आगे जो बचा था दोू से हमनोट कर चुके हैं और उसे भी म्स nuovo है तो टोस्तो को इंगलिश मैं थिप बोलता है जोले लिखेंगे थिफस क्या वे लोग चूर है और दे क्या वे लोग डाकू नहीं है और नॉट रॉवर्स तो दोस्तों इस तरह से एक्सरसाइज फोर्ज हो रहे पूर्ण रुप से सौब हो चुका है और हमें यह जानकर बहुत खुशी होगा कि आप लोग को अची तरह से यह समझने आ गया है तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा आप लोग को आज का वीडियो लाइक कमेंट और दोस्तों में शेयर करना ना खुलिएगा यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए साथ में वेल आइकन को दबा लिजिए ताकि जब ही मैं वीडियो लोड करूं सबसे पहले आपको पहुंचे लाने बाए